गाजी न्यूज़ चैनल सबसे पहले देश और समाज की खबरें।
वाह वाह वाह, मंत्री बाप ने भड़काया, लड़के ने किसानों को अपनी जीप से उड़ाया। बाहर करना था टेनी को, बाहर कर दिया वरुण गांधी को। इस्तीफा गृह राज्य मंत्री का मांगना चाहिए था, लेकिन राष्ट्र कार्यकारिणी से बाहर करा किसको, जो किसानों का साथ दे रहा था। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। किसानों के गुनहगार गृह मंत्रालय में सलामी ठुकवा रहे हैं और जो किसानों के पक्ष में बोले, bjp उसको बाहर का रास्ता दिखा रही है। वरुण गांधी को bjp ने अपनी राष्ट्र कार्यकारिणी से बाहर कर दिया गया है। बहुत दिन से bjp में रहते हुए किसानों के बारे में बोले जा रहे थे। अरे bjp में रहना है तो पाकिस्तान के बारे में बोलो, तालिबान के बारे में बोलो, खालिस्तान के बारे में बोलो, अरे कांग्रेस के बारे में बोलो, डंका वंका के बारे में बोलो, लेकिन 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 शायद वरुण गांधी bjp की रूल बुक पढ़कर भूल गए थे। बताइए, मरियल किसानों के बारे में बोल रहे थे। वरुण गांधी को bjp निकाले या रखे ये उनका मामला है, लेकिन मैं तो मानसिकता बता रही हूँ। वरुण गांधी को अपने दल के दलदल में बड़ी जगह बनाने वाले टेनी से सीखना चाहिए। आइडियोलॉजी बड़ी चीज होती है और bjp में रहकर आम आदमियों वाली आइडियोलॉजी ना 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 नहीं चलेगी, ना बिल्कुल नहीं। खैर, किसान संहारक वीर पुत्र जन्म देने वाले 21वीं सदी के राजपुरुष ajaymishra उर्फ टेनी, अरे तालियां तो बजा दिए। इस समय गृह मंत्री अमित शाह जी के दरबार में गृह राज्य मंत्री ajaymishra tani सफाई दे रहे होंगे, अरे क्षमा मांग रहे होंगे, या फिर उनको ऐसा महान पुत्र पैदा करने की शाबाशियां दी जा रही होंगी। ये मैं नहीं जानती क्योंकि वहां मेरा कोई सूत्र तार गुप्तचर टाइप आदमी है नहीं, लेकिन एक बात तो ऊपर वाले को माननी पड़ेगी, जो काम कीले वीले बिछाकर लाल किला कांड के बाद या पहले नहीं कर पाए, बड़े-बड़े षड्यंत्र तंत्र मंत्र नहीं कर पाए, वो काम एक अकेले टेनी के लड़के ने एक अकेली अपनी 14 लाख की जीप से कर दिखाया। विधायकी का चुनाव लड़ने से पहले आतंकियों को कैसे मारना चाहिए, टेनी के लड़के ने उसका उदाहरण पूरे देश को दिखाया है। मंत्री टेनी के लड़के की गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है, ना ही मंत्री का इस्तीफा भी इस्तीफा मांगा गया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इस बार 26 जनवरी पर टेनी के लड़के के लड़के को मोदी जी सेंट्रल विस्टा के सामने होने वाली परेड में हाथी पे बैठाने की तैयारी कर रहे हो। चार किसान, एक ड्राइवर, दो bjp नेता और एक पत्रकार एक अकेली थार गाड़ी से उड़ा देना आसान बात थोड़ी है।
जब एक जीप से दुश्मनों को मारने वाले वीर अब्दुल हमीद को परमवीर चक्र मिल सकता है, बहादुरी का मेडल मिल सकता है, तो अपना tani का लड़का अब्दुल हमीद से कम है क्या? ये भी जीप लेकर गया था, इसकी जीप में तो तोप भी नहीं थी, बिना तोप के इतने आतंकी मवाली खालिस्तानियों को मार गिराया, और ऊपर से मंत्री का बेटा भी है। मैं मोदी जी से पर्सनली इंसिस्ट करना चाहती हूँ, प्लीज़ हाँ, देश हित में किसान संहारक मंत्री पुत्र भयभीत राष्ट्र है। किसान जैसे उस अशीषेंद्र बाहुबली को इस बार 26 जनवरी पर हाथी पे ज़रूर बैठाइएगा, प्लीज़ हाँ। और जिस मंत्री बाप ने इतने महान औलाद पैदा की है उसको प्रमोशन तो ज़रूर मिलना चाहिए, कम से कम गृह राज्य मंत्री, राष्ट्र मंत्री, वित्त मंत्री वगैरह वगैरह कुछ ज़रूर बनाइएगा। और वरुण गांधी जैसे लोग बताइए किसानों पर जीप चढ़ाने से भावुक हो जाते हैं। bjp ने उस बोटी बोटी वाले वरुण गांधी को अपनी पार्टी में रखा था, जिसके भीतर जान थी, जिसके भीतर मुसलमानों के लिए आग जल रही थी। लेकिन बताइए आग ठंडी हो गई, वरुण गांधी दगे कारतूस हो गए, मरियल किसानों के लिए हमदर्दी दिखा रहे थे। ऐसे लोगों का bjp क्या करेगी? ना मुसलमानों को पाकिस्तान जाने की धमकी दे पा रहे, ना किसानों को मवाली खालिस्तानी आतंकी बता रहे हैं, ना तालिबान पर कुछ बोल रहे हैं। बताइए ऐसे सीधे सात्विक लोगों का bjp क्या करेगी? अगर वरुण गांधी में वो पहले वाली आग होती तो मंत्री बनाए जाते कि नहीं, बताइए। लेकिन वरुण गांधी की जगह tani को मंत्री बनाना पड़ा। tani में आग थी और साथ में लड़के में भी आग थी। टैलेंट संसाधनों के लिए रुका नहीं रहता है कि भाई बंदूक भाला खरीद कर दोगे तो bjp के दुश्मन किसानों को मारा जाएगा, तब तक हाथ पर हाथ धरे थोड़ी बैठे रहेंगे। देखिए मंत्री के बेटे ने उस समय उसके पास जो था उसने उसी से अपने आकाओं के दुश्मनों का सफाया करने के लिए कुतर गया। दोस्तों किसी ने कहा था जब आपकी जुबान पर ताला लग जाए तो व्यंग की चाबी से उस ताले को तोड़ देना चाहिए। ये आज की परिस्थिति पर एक छोटी सी व्याख्या थी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। माहिरा की स्पेशल रिपोर्ट।